Welcome to STEP-UP IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज है 28 August 2018। तो आइए हम अपने आज के डिस्कशन की ओर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ऐसे राइटिंग यानी कि निबंध में आज हमारे पास क्या है। We have a statement of Ray Bradbury, you don't have to burn books to destroy a culture, just get people to stop reading them. मतलब कि आपको अगर किसी सभ्यता का, किसी संस्कृति का विनाश करना है तो आपको किताबों को जलाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि आप केवल उन किताबों को पढ़ने वाले लोगों को मना कर दीजिए कि वो किताबें ना पढ़ें, उन्हें रोक दीजिए किसी भी तरीके से, वो सभ्यता, वो संस्कृति अपने आप ही समाप्त हो जाएगी। यहाँ पर आप लिटरेसी के बारे में कोई बात कह रहे हो कि कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं ये किताबें या फिर नॉलेज, पढ़ना लिखना, तो रे ब्रैडबरी का ये स्टेटमेंट आपके काम आ जाएगा। एक एग्जाम्पल आज हमारे पास है जो कि आप जीएस पेपर 4 और एथिक्स दोनों ही सेक्शंस में इस्तेमाल कर पाएंगे। निबंध में ऑफ कोर्स इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। संजीत बंकर का हम यहाँ पर नाम ले रहे हैं, संजीत रॉय, जिनका जन्म 1945 में हुआ था। ये एक इंडियन सोशल एक्टिविस्ट और एजुकेटर, एजुकेटर थे इनफैक्ट, जिन्होंने बेयरफुट कॉलेज की स्थापना करी थी। बेयरफुट कॉलेज के जरिए वो जो हमारी सोसाइटी के वल्नरेबल सेक्शन के लोग हैं उनको एजुकेशन देने का काम कर रहे थे और उन्हें उनके इस कंट्रीब्यूशन के लिए टाइम मैगजीन के most 100 most influential personalities in 2010 में एक व्यक्ति के रूप में चुना गया। उन्होंने अपना काम किया था वल्नरेबल सेक्शंस जो हमारी सोसाइटी के हैं उनको एजुकेट करने में, जो सेमी लिटरेट रूरल इंडियंस हैं उनको एजुकेट करने के लिए। रॉय को उनके काम के लिए पद्मश्री से नवाजा गया ज्ञानी जैल सिंह जी के द्वारा 1986 में। 2012 में बेयरफुट कॉलेज India का पहला ऐसा एनजीओ बना जिसने यूनेस्को के साथ पार्टनरशिप करी, global partnership for girls and women's education के पर्सपेक्टिव से। तो ये एग्जाम्पल आप अपनी समझ के हिसाब से यूज कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अपने पहले आर्टिकल की ओर, that is related to MSP. Paper 3 से टॉपिक को जोड़िए, issues related to direct and indirect farm subsidies and minimum support price MSP. Maharashtra की सरकार ने अभी एक डिसीजन लिया है कि अगर कोई भी प्राइवेट ट्रेडर सरकार द्वारा निर्धारित MSP से कम कीमत पर किसानों की उपज को खरीदता है तो उसे पीनलाइज किया जाएगा, उसे सजा दी जाएगी। और इसके लिए महाराष्ट्र की सरकार ने agricultural produce marketing development and regulation act 1963 में अमेंडमेंट भी इंट्रोड्यूस किया है। कंटेक्स्ट समझिए कि अगर कोई भी व्यक्ति जो कि प्राइवेट ट्रेडर भी हो सकता है, अगर वो MSP से कम कीमत पर फसल खरीदेगा तो उसे सजा दी जाएगी। आर्टिकल इस बात का विरोध करता है। आर्टिकल कहता है कि अगर आप फार्मर्स को सच में अच्छा प्राइस दिलवाना चाहते हैं तो आपको ज्यादा से ज्यादा बायर्स इंश्योर करने होंगे, बजाय इसके कि आप उन्हें डरा धमका कर MSP से अधिक कीमत पर बाध्य करें कि वो फसलें खरीदें।
देवेंद्र फडणवीस एडमिनिस्ट्रेशन, जो महाराष्ट्र की सरकार है, उन्होंने जो डिसीज़न लिया है कि कोई भी प्राइवेट ट्रेडर भी किसी भी कमोडिटी को फार्मर्स के MSP से कम कीमत पे नहीं खरीद पाएगा। अगर वो ऐसा करते हैं तो ये एक पनिशेबल ऑफेंस होगा, जिसमें एक साल तक की जेल और पचास हज़ार तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। वर्तमान में टूर, जिसे आप पिजन पी के नाम से भी जानते हैं, होलसेल मार्केट में महाराष्ट्र में उसकी कीमतें काफ़ी गिरी हुई हैं। मार्केट प्राइस उसका 3600, 3700 पर क्विंटल के हिसाब से है, जो कि ना केवल 5600 के MSP से कम है, बल्कि लास्ट ईयर का जो रेट था 5400 उससे भी कम है। बिल्कुल वही सिचुएशन पल्सेस और ज्वार के साथ भी बनी हुई है। मार्केट प्राइसेस जो हैं MSP के लिए क्रॉप्स की हम बात कर रहे हैं। देखिए, अगर यहाँ पर किसानों को MSP की कीमत मार्केट में नहीं मिल रही है, इसका सिर्फ़ एक मतलब है कि डिमांड सप्लाई का मैकेनिज्म जो फंडामेंटल है वो अच्छी तरीके से काम नहीं कर रहा है। कोई भी ट्रेडर MSP से अधिक कीमत पर क्यों खरीदेगा सामान, जबकि मार्केट में उसे उससे कम कीमत पर बेचना पड़ जाएगा? बिकॉज़ मार्केट वैल्यू तो है ही नहीं उस प्रोडक्ट की। अब सोचिए कि टूर की जो कीमत है मार्केट में वो 3600 3700 है, मतलब एक कंज्यूमर छत्तीस सैंतीस रुपए पर किलो के हिसाब से टूर को खरीद रहा है। तो आखिर कोई भी जो ट्रेडर है वो छप्पन रुपए किलो के हिसाब से टूर को क्यों खरीदेगा, जबकि उसे मार्केट में वो प्राइस उसे मिलना ही नहीं है। तो ये तो बेवकूफ़ी वाली बात हो जाएगी। यहाँ पर देखिए, नुकसान फिर किसको सहना पड़ेगा? उस प्राइवेट ट्रेडर को सहना पड़ेगा। अब देखिए, जो गवर्नमेंट एंटिटीज हैं, हम उनका नाम ले रहे हैं, national agricultural cooperative marketing federation, जो कि किसानों की फ़सलें जो एक्सेस होती हैं उसको खरीद लेता है। उसने भी ग्रीन ग्राम, हरा चना, मूंग, तूर, उड़द, जिसे आप ब्लैक ग्राम भी कहते हैं, ग्राउंड नट, इसको जब MSP पर खरीदा था तो इस साल वो उसे MSP से बहुत ही कम कीमत पर, मार्केट प्राइस पर मार्केट में बेच रहे हैं। अब इस एंटिटी को नुकसान हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अब इस एंटिटी को नुकसान हो रहा है तो इसके लॉसेस को तो सरकार वहन कर लेगी, लेकिन अगर जो प्राइवेट ट्रेडर है उससे नुकसान होगा तो उसका नुकसान कौन सहेगा, आप बताइए। अब अगर वो MSP से कम कीमत पर खरीदें तो वो जेल जाएँ या फिर फाइन भरें, MSP से ज्यादा कीमत पे खरीदें तो उन्हें फायदा नहीं होगा। तो सेफेस्ट ऑप्शन क्या है आप बताइए? सेफेस्ट ऑप्शन तो यही है ना कि आप खरीदो ही मत। तो कोई भी ट्रेडर किसानों की फसलों को खरीदेगा ही नहीं, तो अल्टीमेटली सफर कौन करेगा? सफर तो फार्मर ही करेगा ना। अगर ट्रेडर्स मार्केट में सामान खरीदने से इनकार कर दें क्योंकि उन्हें जेल नहीं जाना भाई, उन्हें पचास हजार का जुर्माना नहीं देना और छप्पन रुपए किलो खरीद के उन्हें थर्टी सिक्स रुपीज के जी में नहीं बेचना है, तो सेफेस्ट ऑप्शन तो यही है कि आप मत खरीदो भाई, ठीक है, अपना भी नुकसान सह लो। तो इस स्थिति में अल्टीमेटली ये जो पॉलिसी है महाराष्ट्र सरकार की, वो किसानों को ही हिट करने वाली है। कुछ वे फॉरवर्ड यहाँ पे बताए गए हैं कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या महाराष्ट्र की सरकार ये चाहती है कि फार्मर्स को एक्चुअली में MSP का फायदा मिले, तो उन्हें मार्केट को डिस्टॉर्ट करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। ये जिम्मेदारी सरकार की है कि वो MSP से अधिक कीमत पर फसलों को खरीदे, ना कि प्राइवेट ट्रेडर्स को बाध्य किया जाए कि वो ऐसा करें।
फार्मर्स को आप इसके अल्टरनेटिव के तौर पे MSP का डिफरेंस दे सकते हो। जैसे कि मान लीजिए आपने MSP तूर के दाल की फिफ्टी सिक्स रुपीज पर केजी रखी हुई है, लेकिन मार्केट प्राइस थर्टी सिक्स रुपीज है, तो आप पर केजी के हिसाब से बीस रुपए उस किसान को दे दीजिए, दोनों काम हो गया, मार्केट वैल्यू भी चल रही है और किसान को नुकसान भी नहीं हुआ। और इसके लिए आप डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश ने भावांतर भुगतान योजना चलाई थी, आप लोगों को याद हो तो। तो भावांतर भुगतान योजना में यही तो किया गया था कि अगर MSP से कम कीमत पर आपने मार्केट में अपने प्रोडक्ट को बेचा है, अपने फार्म को बेचा है, तो उसका जो अंतर आता है, भाव का जो अंतर आता है, वो मध्य प्रदेश की सरकार आपको दे देगी। तो एक अच्छा विकल्प है कि नहीं है? इससे भी अच्छा विकल्प आप तेलंगाना की सरकार का ले सकते हैं। उन्होंने एक फॉर्मूला अपनाया है कि वो एक सर्टेन अमाउंट पर एकड़ के हिसाब से पे कर देंगे किसान को, और वो डीकपल्ड होगा प्रोडक्शन से, मतलब आपने खेत में क्या उगाया है इस बात से कोई मतलब नहीं है, आपको एक सर्टेन अमाउंट मिल जाएगा। अब आप फ्री कर दीजिए फार्मर को कि वो जो चाहे अपने खेत में लगाए, जैसे चाहे वो बेचे, जिस ट्रेडर को जिस प्राइस पे चाहे बेचे। साइमल्टेनियसली आप कंपटीशन को इंट्रोड्यूस करिए, मतलब आप ये अलाउ करिए कि पूरे भारत में कहीं से भी कोई भी व्यक्ति किसी भी मंडी से प्रोडक्ट खरीद सकता है, फार्म को खरीद सकता है। तब इससे कंपटीशन जनरेट होगा तो प्राइसेस अपने आप नीचे आएंगे। तो बजाय इसके कि आप डराए धमकाएं, आपको ऐसे विकल्प अपनाने चाहिए, ठीक है। कंक्लूजन में ये कहा गया है कि अगर आप चाहते हैं कि फार्मर्स को सच में फायदा हो तो आप इंश्योर करिए कि बायर्स ज्यादा हों, बजाय इसके कि आप उन्हें धमकाएं। क्वेश्चन ये है कि क्या आपको लगता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ा देने से जो फार्म डिस्ट्रेस है वो रिलीज हो जाएगा, सही हो जाएगा? क्रिटिकली एग्जामिन करिए इस क्वेश्चन को 200 शब्दों में। आइए देखते हैं अगला article, dragon in the room, paper two से टॉपिक को जोड़िए, India and its neighbourhood relations. Doklam को एक साल हो चुका है, India और China अब अपने रिलेशंस को एक्सपेंड कर रहे हैं। आइए देखते हैं आर्टिकल में। देखिए, एक साल बीत चुके हैं जब बहुत ही ग्रेवेस्ट बॉर्डर क्राइसिस India और China के बीच में आया था डोकलाम के मुद्दे पर, लेकिन अभी फाइनली जो रिलेशंस हैं India और China के वो अब नॉर्मल होना स्टार्ट हो चुके हैं, नॉर्मल हो रहे हैं। इनफैक्ट ये जो नॉर्मलसी थी ये स्टार्ट हुई थी एससीओ की समिट से, जहां पर हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji मिले थे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से वुहान में। वो एक इनफॉर्मल मीटिंग थी, कोई बिना प्रिपेयर्ड एजेंडा के जब मीटिंग होती है तो आप उसे इनफॉर्मल मीटिंग कह सकते हैं। अभी चार दिन की एक विजिट हुई है, जो चाइनीज डिफेंस मिनिस्टर हैं जनरल वेई फेंग, उनकी। तो काफी अच्छा डिस्कशन हुआ उनका India के काउंटर, जो इंडियन काउंटर पार्ट है उनके साथ। दोनों कंट्रीज ने इस बात पर सहमति जताई कि हमें ऐसी सिचुएशन को क्रिएट करना है जहां पर कॉन्फ्लिक्ट के चांसेस मिनिमम हो और हम डिफरेंसेस को डिस्प्यूट बनने से रोक सकें। जो जनरल वेई हैं उनके डेलीगेशन में बहुत सारे टॉप ऑफिशियल्स थे सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के, जो कि highest military decision making body है China में। साथ ही वेस्टर्न थिएटर कमांड के भी ऑफिशियल्स थे जिनके ऊपर जिम्मेदारी है कि China का जो India के साथ बॉर्डर लगता है उसकी सिक्योरिटी की पूरी जिम्मेदारी वेस्टर्न थिएटर कमांड को है China में। तो उसके भी सीनियर ऑफिशियल्स वहां पर उनके डेलीगेशन में थे। दोनों कंट्रीज ने डिसाइड किया है कि आर्म फोर्सेस का जो एंगेजमेंट है उसको इंक्रीज किया जाएगा, ट्रेनिंग, ज्वाइंट एक्सरसाइज और प्रोफेशनल इंटरेक्शन, ये सभी उसका हिस्सा होंगे।
देखिए, दोनों साइड्स ने ये डिसाइड किया है कि एक नया bilateral memorandum of understanding MOU तैयार किया जाएगा डिफेंस एक्सचेंज के लिए, जो कि 2006 के एमओयू को रिप्लेस। दोनों देशों के मिनिस्टर्स इस बात पर भी राजी हुए कि जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं उनको और ज्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। हालाँकि सब कुछ चीज ही नहीं है, India और China के बीच में अभी तक हॉटलाइन को स्टैब्लिश नहीं किया जा सका है। India जब भी अटेम्प्ट करता है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज्यादा अपग्रेड करने का, तो China इसका विरोध करता है। रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि चाइनीज सोल्जर्स लगातार प्रयास कर रहे हैं डोकलाम के हिस्से को ऑक्यूपाई करने का, और जो 1962 का घोस्ट है या जो डर है वो भारत में आज भी बसा हुआ है, जो कि China के प्रति भारत में एक मिसट्रस्ट क्रिएट करता है। बीजिंग भी लगातार India की जो नेबरिंग कंट्रीज हैं साउथ एशिया में, उन पर अपना प्रभाव जमाने की कोशिश करता है, और जब भी India का प्रभाव क्षेत्र कम होता है तो भारत में चिंता की लहरें दौड़ पड़ती हैं। बिगेस्ट एलिफेंट और ड्रैगन इन द रूम, वो है डिस्प्यूटेड बॉर्डर। सबसे बड़ी समस्या डिस्प्यूटेड बॉर्डर है India और China के बीच में, और अभी इसके रेजोल्यूशन का कोई भी रास्ता हमारे सामने नहीं है, जबकि कई राउंड की टॉक इस संबंध में हो चुकी है। कंक्लूजन में ये कहा गया है कि दोनों एशियन नेबर्स को अब चाहिए कि वो एक नया रास्ता तैयार करें जिससे वो बॉर्डर डिस्प्यूट्स के आगे बढ़ सकें। India और China को चाहिए कि वो पूरी दुनिया में स्टेबिलिटी का एक फैक्टर बन जाए। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पे डिस्कस किया। अब आइए देखते हैं अगला article, privatising the Afghan war. Paper two से टॉपिक को जोड़िए, India and its neighbourhood relations. देखिए, ब्लैक वाटर जो कि एक मिलिट्री सर्विस प्रोवाइडर हैं, प्राइवेट एंटिटी हैं, उनके जो फाउंडर रहे थे, फॉर्मर फाउंडर हैं ये एरिक प्रिंस, उन्होंने एक प्रपोजल दिया है यूएसए की सरकार को। ये एक प्राइवेट सिक्योरिटी सर्विस कंपनी है कि Afghanistan में जो यूएस के सिक्योरिटी पर्सोनल्स तालिबान के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, उन्हें रिप्लेस कर दिया जाए प्राइवेट फाइटर्स के साथ। और वो जो प्राइवेट फाइटर्स होंगे, जो कि इस सर्विस प्रोवाइडर एंटिटीज के पर्सोनल्स होंगे, वो तालिबान के साथ Afghanistan में लड़ाई लड़ेंगे और इससे यूएसए की सरकार का खर्चा तालिबान वॉर में बहुत ही ज्यादा कम हो जाएगा। यूएस में अब इस बात पर डिबेट चल रही है कि क्या Afghanistan वॉर को प्राइवेट मिलिशियाज के थ्रू लड़ा जाना चाहिए, क्या पाकिस्तान की आर्मी जो हाइब्रिड वॉर लड़ती है तालिबान के साथ मिलकर, ये उसे कंट्रोल कर पाएगा। आइए इन सारे सवालों के जवाब जानते हैं इस आर्टिकल के जरिए। First of all see the location of Afghanistan. India के पर्सपेक्टिव से ये है Afghanistan, इसके बीच में है पाकिस्तान, और ये जो आप लाइट ग्रीन कलर का एरिया देख रहे हैं, ये या तो ये भारत का वो हिस्सा है जिसे या तो China या फिर पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई करके रखा है। Afghanistan की लोकेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। These are the neighbouring country of Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Iran and Pakistan. ठीक है, और यहाँ पर एक थोड़ा सा जो बॉर्डर है 100 किलोमीटर, 108 किलोमीटर के अप्रोक्सीमेट, वो India से टच करता है। हालाँकि India के जिस हिस्से से ये टच करता है वो अभी पाक ने ऑक्यूपाइड कर रखा है, पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है। You can say directly border touch नहीं करता है, बट एक्चुअली में जो India की सॉवरेन टेरिटरी है वहाँ से टच करता है। ठीक है, ये देखिए जो आप रेड पैचेस देख रहे हैं Afghanistan में, ये वो हिस्से हैं जहाँ पर तालिबान ने अपना कब्जा जमा रखा है और जो आपको ये लाइट येलो कलर का हिस्सा दिख रहा है, ये वो हिस्से हैं जहाँ पर तालिबान के साथ Afghanistan की सरकार कंटेस्ट कर रही है। तालिबान ने वहाँ पर अपना प्रभाव जमाने का प्रयास जारी रखा हुआ है। आइए बात करते हैं privatization of war के बारे में। अमेरिका में देखिए लगातार अमेरिका Afghanistan में मुँह की खा रहा है और Afghanistan में जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में नहीं आ रही है। तो प्राइवेटाइज करने का जो आइडिया है वो वाशिंगटन को यानी कि यूएसए को बेहतर लग सकता है। हालाँकि जो पेंटागन हाउस है, जो कि हेडक्वार्टर है United States Department of Defence का, वो इस आइडिया से सहमत नहीं नजर आ रहे हैं। यूएसए के एडमिनिस्ट्रेशन में या फिर यूएस कांग्रेस में ऐसे बहुत कम लोग हैं जो privatization के इस आइडिया को अपना समर्थन दे रहे हैं। हालाँकि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात से साफ इनकार कर दिया है कि वो privatization के ऐसे किसी भी प्लान को रिव्यू कर रहे हैं, लेकिन उनका जो एक, उनकी जो एक टेंडेंसी है कि वो हर चीज को अनकन्वेंशनल तरीके से करने का प्रयास करते हैं, वो कहीं ना कहीं privatization के इस आइडिया को ग्राउंड दे रहा है। देखिए, Afghanistan में आउटसोर्स करना मिलिट्री को, ये हो सकता है इसका विरोध किया जा रहा हो, लेकिन ट्रेजिक रियलिटी ये है कि ग्लोबल लेवल पे प्राइवेट आर्मीज का इस्तेमाल मॉडर्न हाइब्रिड वॉर का हिस्सा बनता जा रहा है। हो सकता है Afghanistan एक पहला ऐसा बैटल ग्राउंड होगा जहाँ पर ये डायरेक्टली इंगेज होंगे। हालाँकि सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के पर्सपेक्टिव से या असिस्टेंस के पर्सपेक्टिव से ये पूरी दुनिया में बहुत लंबे समय से काम कर रही हैं जो प्राइवेट एंटिटीज हैं। ट्रंप की जो इनिशियल इंस्टिंक्ट थी वो यही थी कि यूएसए जो अपनी मिलिट्री इन्वॉल्वमेंट है वॉर में Afghanistan में, वहाँ से खत्म करे, तो पिछले सत्रह सालों से चल रहा है। हालाँकि जो सिक्योरिटी स्टैब्लिशमेंट था वहाँ का, उन्होंने इस बात से साफ इनकार कर दिया, उन्होंने परसुएट किया ट्रंप को कि नहीं आप ऐसा मत करिए, Afghanistan स्ट्रेटेजिकली स्ट्रेटेजिकली यूएसए के लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, In a major speech Afghanistan में लास्ट ईयर ट्रंप ने यह कहा कि वो अपनी ट्रूप्स को और ज्यादा संख्या में Afghanistan में डिप्लॉय करेंगे। कोई डेडलाइन नहीं दी कि यूएसए कब तक अपनी ट्रूप्स को Afghanistan से बाहर निकालेगा। पाकिस्तान को धमकाया भी गया कि वो अपना दो मुहा रोल बंद कर दे, नहीं तो उसके खिलाफ उसके जो कंसिक्वेंसेस होंगे वो पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं होंगे। यूएस की जो मिलिट्री लीडरशिप है वो लगातार क्लेम कर रहे हैं कि Afghanistan में उन्हें सक्सेस मिल रहा है, लेकिन जो पॉलिटिकल क्लास है वो आज भी इस बात पर कुछ भी बोलने से बचता है। और यही कारण है कि एरिक प्रिंस को एक जो ब्लैक वाटर के फॉर्मर हेड हैं, फाउंडर हैं, उन्हें एक बैकग्राउंड मिल गया कि वो एक आइडिया रखें यूएसए के सामने कि वहाँ पर प्राइवेट आर्मी को भेजा जाए जो कि तालिबान के साथ लड़ाई लड़े। अब देखिए, ये जो कंपनी है, प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी है ब्लैक वाटर, ये अपनी नोटोरिटी के लिए काफी, मतलब इन्होंने इराक वॉर के समय में कुछ एलिगेशंस लगे थे कि उन्होंने चौदह सिविलियंस को वहाँ पे मार दिया था, ठीक है।
बट ये इराक वॉर में भी सिक्योरिटी प्रोवाइड करवा रहे थे जब यूएसए ने ऑक्यूपेशन किया था। जो प्रिंस हैं वो यूएस नेवी सील के ऑफिशियल भी रह चुके हैं, ठीक है, यूएस नेवी सील रह चुके हैं फॉर्मर। इन्होंने ये आइडिया पिछले साल ही ट्रंप के सीनियर ऑफिशियल्स को दिया था। उन्होंने ये कहा कि अगर हम 6000 की आर्मी भेज दें जिसको 2000 यूएस स्पेशल फोर्सेस का बैकअप हो और 90 private jet planes air support दें, तो बैटल फील्ड सिचुएशन में हम बहुत ही जल्दी इंप्रूवमेंट ला सकते हैं और तालिबान को पीछे ढकेल सकते हैं और इन ऑपरेशंस का यूएस की ट्रेजरी पर न के बराबर बर्डन होगा। देखिए, यूएस जो है वो हर साल लगभग 50 बिलियन डॉलर खर्च करता है Afghanistan में वॉर पर। 2001 के बाद जो वहां पर खर्चा आया है वो लगभग एक ट्रिलियन डॉलर का है, एक ट्रिलियन यूएस डॉलर का है, जो कि बहुत ही बड़ा अमाउंट है। प्रिंस ने जो उनकी अभी वो एक कंसल्टिंग फर्म चला रहे हैं, उसका नाम है फ्रंटियर रिसोर्स ग्रुप, उन्होंने ये क्लेम किया कि अगर उन्हें ऐसा कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो उसका खर्चा यूएस को केवल चार बिलियन डॉलर अ ईयर आएगा, मतलब बहुत ही ज्यादा कम, और उन्हें वो डिजायर्ड रिजल्ट मिल जाएंगे शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में जो वो चाहते हैं। अब सवाल ये है, उनसे ये पूछा गया कि बराक ओबामा के समय में 2010 के ड्यूरेशन में एक लाख दस हजार यूएस ट्रूप्स वहां पे डिप्लॉय थी और वो तालिबान को पीछे ढकेल नहीं पाए, डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिले, तो उनकी 6000 की फोर्स 2000 के बैकअप के साथ क्या कर लेगी? उन्होंने बोला देखिए मुद्दा नंबर्स का नहीं है, स्ट्रेटजी का है। स्ट्रेटजी के तौर पर उन्होंने ये बताया कि अभी तक काफी रिलायंस रहता है पाकिस्तान के ऊपर, अगर आपकी आर्मी कम होगी तो आपका पाकिस्तान के ऊपर से रिलायंस कम हो जाएगा, आप उन्हें और बेहतर तरीके से परसुएट कर पाएंगे कि वो लॉजिस्टिक सपोर्ट अगर हमें उनसे नहीं लेना है तो हम उन पर दबाव बना पाएंगे कि आप अच्छे से सपोर्ट करिए, तालिबान के खिलाफ कार्रवाई करिए, नहीं तो हम आपके खिलाफ सैंक्शंस लगाएंगे, तब हमें उनसे बहुत ज्यादा असिस्टेंस की जरूरत नहीं रहेगी। प्रिंस का जो प्लान है वो बड़ी मुश्किल है कि उसे, आ, यूएसए या फिर Afghanistan एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि जो इनिशियल रिएक्शन है वो अभी निगेटिव ही है। देखिए बहुत सारे जो मिलिट्री एनालिस्ट हैं उनका ऐसा मानना है कि अगर आप प्राइवेट एंटिटीज को वॉर में झोंक देंगे तो अकाउंटेबिलिटी की कमी आ जाएगी, सिविलियन कैजुअलिटीज जो हैं वो बढ़ जाएंगी, ह्यूमन राइट के अब्यूज बढ़ जाएंगे, क्योंकि उनका तो अल्टीमेट एम तालिबान के लड़ाकों को मारना होगा। वो इस बात की चिंता नहीं करेंगे कि सिविलियंस भी मारे जा रहे हैं, जो कि अभी मिलिट्री करती है। Afghanistan वॉर के लिए privatization का जो ये मुद्दा है इसके लिए नया नहीं है। यूएस ने अभी भी सत्ताईस हजार कॉन्ट्रैक्टर्स को डिप्लॉय एम्प्लॉय कर रखा है अपने गवर्नमेंट पर्सनल के तौर पे। हालांकि वो मिलिट्री ड्यूटीज डायरेक्टली तो नहीं करते, बट वो लॉजिस्टिक सपोर्ट देते हैं या फिर ट्रेनिंग में भी वो अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, तो किसी न किसी तरीके से उनसे काम लिया जाता है। यूएस सेंट्रल कमांड जो कि Afghanistan में वॉर को लड़ रही है, उन्होंने भी लगभग पचास हजार कॉन्ट्रैक्टर्स जो कॉन्ट्रैक्ट पे लोग हैं उनको हायर कर रखा है, जिसमें यूएस के तो केवल बीस हजार लोग ही हैं, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड लोग थर्ड कंट्री से हैं, जबकि आठ हजार लोग Afghanistan के लोकल्स हैं। तो कॉन्ट्रैक्टर्स का रोल जो है वो लड़ाइयों में काफी लंबे समय से चल रहा है, और केवल यूएसए ही नहीं बल्कि रशिया ने भी ऐसा किया है। सीरिया के वॉर में उन्होंने बहुत सारे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को डिप्लॉय किया था। जो प्राइवेट मिलिशियाज हैं वो अब मॉडर्न बैटल फील्ड का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए हैं। जैसे मान लीजिए किसी देश में कोई आर्म्ड ग्रुप आया उसने वहाँ पर सत्ता में जाने की कोशिश की, कूप डिटेट किया, बट वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए। तो लड़ाके तो उनके पास तब भी होते हैं, तो वो उसे हायर के लिए अवेलेबल कर देते हैं कि आप हमें हायर कर लो, हम आपके लिए लड़ेंगे, ताकि उनको पैसे मिल जाएँ। तो ये जो एक मुद्दा है privatization का, बहुत ही महत्वपूर्ण बनता जा रहा है प्रेजेंट बैटल फ़ील्ड में। कंक्लूजन में ये कहा गया है कि यूएस में जो डिबेट है Afghanistan के पर्सपेक्टिव से, वो रेडिकल एक्सपेंशन के हिसाब से अब कम हो रही है। रियल क्वेश्चन ये है कि क्या जो एरिक प्रिंस का प्लान है वो पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर प्रिवेल कर पाएगा, क्या वो Afghanistan में सिचुएशन को इंप्रूव कर पाएगा, क्या ये तालिबान को दबा पाएगा? ऐसे जो क्वेश्चन हैं वो लगातार सवाल उठा रहे हैं और अगर ये रिलेवेंस क्रिएट कर गए तो हो सकता है कि एरिक प्रिंस का जो प्रपोजल है उसे कंसीडर किया जाए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पे डिस्कस किया। आइए देखते हैं Interview में आज हमारे पास क्या है। आज आपके पास Interview का question, what in your view should be the strategy as to achieve parity level in society. Society में पैरिटी लेवल को अचीव करने के लिए क्या स्ट्रेटजी अपनाई जानी चाहिए आपके विचार में? आप इस सवाल का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। यहाँ पर जो हमारा Discussion है वो समाप्त होता है। Thanks for watching this discussion.